दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी महत्वपूर्ण औषधि के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसको आप नियमित सेवन करते हुए भी इसके गुणों से अनजान हैं। यह महज मसाला ही समझे जाने वाली हल्दी एक बहुत उपयोगी महौषधि है। यह एक ऐसी औषधि है जो जन्म से मृत्यु तक उपयोग में आती है। घरेलू चिकित्सा में भी हल्दी हजारों रोगों की एक अचूक दवा है। आज भी करोड़ों लोग हल्दी का इस्तेमाल दवा के रूप में करते हैं। कीटाणु रहित एवं कीटाणुनाशक गुणों के वजह से हल्दी भोजन, सौंदर्य वर्धन, औषधि आदि के रूप में प्रयुक्त होती है। हल्दी का औषधि गुण तो भारत के घर घर में जाना पहचाना है। हल्दी का रासायनिक संगठन। हल्दी में 10 से 12 प्रतिशत जल, 4 से 12 प्रतिशत फैटी ऑयल, 5 से 13 प्रतिशत मिनरल्स होते हैं। इसका पीला रंग इसमें पाए जाने वाले करक्यूमिन नामक पदार्थ के कारण होता है। इसमें 70 प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है तथा विटामिन ए पाया जाता है। हल्दी से निकलने वाले तेल को टर्मेरिक ऑयल कहते हैं, जिसमें अर्जवाबायोन तथा टर्मरिक जैसे सक्रिय पदार्थ होते हैं जो इसके प्रमुख कार्यकारी तत्व हैं। हल्दी एक महान एंटीबायोटिक है तथा एंटी एलर्जिक भी है, क्योंकि यह एलर्जी, खाज, खुजली, रक्त विकार, त्वचा रोग, खांसी, शीतपित्त अर्थात जुलपित्ती आदि रोगों का नाश करती है। हल्दी के अंदर anti inflammatory and anti rheumatic गुण होने के कारण यह गठिया, वात रोग, जोड़ों का दर्द तथा सूजन आदि कम करता है। यह शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। यह लीवर की क्रिया को सुधारती है। इसके अलावा हल्दी अन्य कई बीमारियों में लाभदायक है। हल्दी और नमक को पीसकर सरसों के तेल में मिलाकर मंजन करने से दांत मजबूत होते हैं तथा पायरिया रोग ठीक होता है। हल्दी को भूनकर बारीक पीसकर मलने से दांतों का दर्द दूर होता है और सेंधा नमक बारीक पीसकर मंजन करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। सफ़ेद दाग में हल्दी और बाकुची को नींबू के रस में घोंटकर छोटे बेर के समान गोलियां बना लें और इन गोलियों में से एक गोली लेकर इसे जल में घीसकर सफ़ेद दाग पर लगावें। यह चमत्कृत एक दवा है। हल्दी का चूर्ण दो ग्राम को पाँच छः ग्राम शहद में मिलाकर दिन में तीन बार दें। इससे कुष्ठ आदि रक्त विकारों में लाभ होता है। त्वचा रोग। तीन ग्राम हल्दी को 125 एम एल गोमूत्र में मिलाकर पीने से खाज, खुजली आदि का नाश होता है।
कच्चे हल्दी को पानी के साथ पीसकर गाय के दूध में मिलाकर कुछ दिन पीने से चर्म रोग नष्ट होता है। शीतपित्त या जुलपित्ती रोग में हल्दी और अजवाइन के चूर्ण को गुड़ के साथ सेवन करें। फाइलेरिया में हल्दी चूर्ण को गुड़ और गोमूत्र के साथ सेवन करना चाहिए। खांसी, हल्दी का बारीक चूर्ण 20 ग्राम, सेंधा नमक बारीक पिसा हुआ 5 ग्राम को 15 ग्राम गुड़ में मिलाकर पाँच पाँच सौ एम जी की गोलियां बना लें तथा दिन में चार पाँच बार एक एक गोली चूसें। ठंडा पानी न पिएं। बकरी के गर्म दूध में हल्दी चूर्ण और काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर सेवन करने से खांसी और जुकाम ठीक होते हैं। दमा रोग में हल्दी, हींग और काली मिर्च बराबर बराबर पीसकर एक एक ग्राम चूर्ण को तुलसी के रस और मधु के साथ सेवन करावें। पुराना ज्वर, हल्दी और छोटी पीपर के चूर्ण को गिलोय के रस के साथ सेवन करने से ज्वर उतर जाता है। हल्दी और फिटकरी का फूला एक संबंधे बीज की मात्रा में मिलाकर कान में डालने से पुराना से पुराना बहता हुआ कान भी ठीक हो जाता है। कील मुहासे, दाग धब्बे, झाई आदि में हल्दी और तिल को पीस कर लगाने से कील मुहासे, झाई, दाग आदि सब ठीक हो जाते हैं। हल्दी के चूर्ण को शहद और नींबू के रस में मिलाकर मुंह पर लगाने से इससे कील मुहासे आदि ठीक हो जाता है। हल्दी से चौगुना बेसन लेकर इसमें जैतून के तेल मिलाकर उबटन करने से चेहरा बिल्कुल गोरा हो जाता है तथा चमकने लगता है। सेवन हेतु मात्रा हल्दी का चूर्ण एक से तीन ग्राम तथा हल्दी का रस दस से बीस एम एल तक सेवन करना चाहिए।